Hello guys, Multitech institute में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए एक छोटी सी वीडियो लेकर के आया हूं ट्रबल शूटिंग के लिए कि Laptop या Desktop को हम लोग कैसे ट्रबल शूट करते हैं। जाहिर सी बात है कि ये इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, कुछ ना कुछ तो इश्यूज आती है, इश्यूज भी कई तरह के होते हैं, ठीक है। बट अगर हम इश्यूज के तरफ जाएंगे तो वो सोल्व नहीं हो पाएगी। हाँ, बट राह जरूर मिलती है, बट सोल्व नहीं हो पाएगी। तो आज हम आपको बताएंगे कि बेस यानी हम निचले स्तर से कैसे फाइंड आउट करते हैं और कैसे हम उसका ट्रबल का जो ट्रबल आती है उसको सॉर्ट आउट करते हैं, ठीक है। तो हम चलते हैं अपने बोर्ड पे और आपको बताते हैं। तो देखते हैं हम Laptop या Desktop को ट्रबल शूटिंग के लिए क्या-क्या जरूरी चीजें होती हैं, वो पहले मैं देख लेता हूं यहाँ पे। तो फर्स्ट में हम क्या करते हैं कि हार्ड डिस्क या एसएसडी, सबसे बेस्ट होता है एसएसडी, क्योंकि वो आपको क्या कहते हैं फाइंड आउट करने में समय कम लगेगा, ठीक है ना। तो उसमें हम क्या करते हैं, दो हार्ड डिस्क लेंगे, दो एसएसडी, छोटी स्पेस का लेना है, ज्यादा स्पेस की यहां पे जरूरत नहीं है। आप सच में एक सौ अट्ठाईस जीबी का ले सकते हैं। अब उसमें क्या करना है आपको चेक करने के लिए सबसे विंडोज, सबसे बेस्ट विंडोज होता है टेन, ठीक है। अब इसका रीजन क्या है, तो इसका मेन रीजन ये होता है कि विंडोज टेन में कोई भी विदाउट ड्राइवर डाले फंक्शन काम करता है, तो हम आसानी से उसे फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। अब Laptop हो या Desktop, बोथ, मैं दोनों की बात कर रहा, ठीक है। तो उसको चेक करने के लिए हम क्या करते हैं कि दो एसएसडी लेते हैं और उसमें क्या करते हैं कि install, install Win ten without drivers, है ना। यानी कि हम विंडोज तो इंस्टॉल कर लेंगे लेकिन उसमें ड्राइवर हम नहीं डालेंगे, ठीक है। और ये चीज हो गया। दूसरी चीज रैम, आपको हर ज-, मतलब हर एक कैटेगरी का, जैसे D D R one, D D R two, D D R three, D D R four and D D R five का एक एक रैम जो कि परफेक्ट कंडीशन में हो, ठीक है, कोई इशू ना हो, आपको चेक करके वो भी रखनी है। All types RAM one nose, है ना, ये आपको रखनी है। अब चेक हम कैसे करेंगे, सवाल तो उठता है ना कि भाई अब कुछ भी इशू आ गया, सपोज कर लीजिए ब्लू डंप एरर है, है ना, कस्टमर तो आपके पास आएंगे, या Laptop जो भी Laptop में दिक्कत हो या Desktop में दिक्कत हो, ब्लू डंप एरर आ जाती है, कभी फ्लिकरिंग करती है, है ना, कभी लाइट्स अप या डाउन होती है, कभी होता है कि कुछ समय के बाद बंद हो जाती है, बहुत सारी दिक्कतें आती हैं, ठीक है ना। तो सबसे पहले काम क्या करना है कि हमें कस्टमर के हार्ड ड्राइव पे बिल्कुल भी टेस्ट नहीं करना है, ठीक है। कस्टमर के हार्ड ड्राइव को हम क्या कर लेंगे, रिमूव कर लेंगे। और जो मैंने ये बताया है अभी आपको कि दो एसएसडी ले लीजिएगा, दो एसएसडी क्यों बताया, तो एक जीपीटी और एक एमबीआर में हम बना बना इंस्टॉल करके रखेंगे, ताकि अगर उसका सिस्टम आता है तो उससे चेक कर लेंगे, या उससे जीपीटी में आता है तो जीपीटी में चेक कर लेंगे, एमबीआर में आता है तो एमबीआर में चेक कर लेंगे, ठीक है ना। ये आपको अच्छा रहेगा, ठीक है। वैसे एक पे भी चेक किया जा सकता है, बट कई मायने में नहीं भी हो सकता है, ठीक है। अगर मान लिया जाए कि आपके पास ओल्ड सिस्टम आ जाता है तो उसमें U F, U E F I supported नहीं होगा, तो उसके लिए हमको एमबीआर की जरूरत पड़ेगी, इसीलिए मैंने कहा कि अलग-अलग आपको ले लेनी है। फिर हम टेस्ट करेंगे, कैसे टेस्ट करेंगे, तो सबसे पहले क्या करते हैं कि जो कस्टमर की हार्ड ड्राइव है उसे हम रिमूव कर लेते हैं, ठीक है, हाँ, उसे हम रिमूव कर लेंगे। और ये टेस्ट कैसे होगा, तो रिमूव करने के बाद ये इंसर्ट करेंगे, इसके बाद से हम टेस्ट करेंगे कि इश्यूज कहां से आ रही है। अगर सपोज कर लीजिए कोई एक ट्रबल शूट में लेके चलूंगा अभी आपके सामने, तो टेस्ट करने का बेस लाइन मैं बता रहा हूं कि एक शुरुआत से हम कैसे टेस्ट करते हैं, ठीक है। तो कोई भी सिस्टम आता है, इशू के हिसाब से हम अपना काम करेंगे। अब सपोज कर लीजिए कि हैंग कर रहा है, सपोज कर लीजिए कि ब्लू डंप एरर आ रही है, तो सबसे पहला काम क्या करते, करते हैं हम कि कस्टमर की हार्ड ड्राइव को निकाल लेते हैं, ठीक है, और अपना हार्ड ड्राइव को लगा लेते हैं और उस पे, उस विंडोज पे हम टेस्ट करेंगे। टेस्ट करने का तरीका मैं अगले वीडियो में बताऊंगा आपको कि कैसे कैसे वन बाय वन करके टेस्ट करते हैं, ठीक है। बट बेस लाइन मेरा क्या है कि कस्टमर हार्ड ड्राइव पे हम टेस्ट कभी भी नहीं करेंगे, अपना हार्ड ड्राइव लगाएंगे, क्योंकि ये फैक्ट्री डिफॉल्ट, फैक्ट्री डिफॉल्ट समझ रहे हैं, फैक्ट्री डिफॉल्ट का मतलब होता है कि कंपनी से जब ये सिस्टम रेडी होकर के मार्केट में आती है तो वो सारे फंक्शन काम करते हैं जो हमें जरूरी होते हैं, जिससे हम आसानी से Computer या Desktop को ऑपरेट कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर इसमें इंजीनियर्स को दिक्कत आती है ये चीज़ की कहाँ से शुरुआत करें कहाँ से ना करें, तो मैं ये क्लियर कर देना चाहता हूं कि अगर कुछ भी Desktop पे इश्यूज आ रही है तो सबसे पहला काम ऑल पेरिफेरल डिवाइस को हम क्या कर देते हैं, रिमूव कर देते हैं। पेरिफेरल में ओडीडी भी आ जाती है, हार्ड डिस्क भी आ जाती है। वनली फॉर हम क्या करेंगे, कि मॉनिटर और मदरबोर्ड, रैम और सीपीयू, इस सबको कनेक्ट करके हम ऑन करेंगे, ठीक है। अब इसी पे हम देखेंगे कि मेरा क्या इशू आ रहा है इस पे या नहीं आ रहा है, ठीक है। अगर इशू आता है तो जाहिर सी बात है जो कनेक्टेड इसमें डिवाइसेस हैं उन्हीं में से किसी एक से इशू आ रही है। जैसा कि मैंने आपको पहले बता चुका हूं कि रैम का क्या फंक्शन होता है, हार्ड डिस्क का क्या फंक्शन होता है, है ना, मदरबोर्ड का क्या काम होता है, सीपीयू का क्या काम होता है, यानी कैसे क्या फंक्शन होता है उसका, जो कि कैसे काम करता है, इस तरह से मैंने आपको बता चुका हूं, ठीक है ना। तो ये जानने के बाद तब हम ट्रबल शूटिंग करते हैं, ठीक है ना। तो उसके बाद से हम देखेंगे कि कैसे ट्रबल शूटिंग किया जाता है। तो मेरा बेस लाइन यही है कि सबसे पहले हम क्या करेंगे, अपना एसएसडी जो विंडोज 10 इंस्टॉल किया हुआ है उसको इनपुट करेंगे, उसके बाद ऑन करके तभी हम चेक करेंगे। कस्टमर के हार्ड ड्राइव पे कभी भी चेक नहीं करनी, करनी है, है ना, नहीं तो आप कभी भी फाइंड आउट नहीं कर पाइएगा, दिक्कत आएगी। अब कस्टमर के हार्ड डिस्क पे भी हम चेक करते हैं कब, जब यहां से सेटिस्फाइड हो जाते हैं कि हाँ हमारे हार्डवेयर में कहीं इश्यूज नहीं है। अब इश्यूज जाएगी कहां पे, हार्डवेयर, यानी कस्टमर का हार्डवेयर कौन सा है अभी जो मैंने रिमूव किया है, एचडीडी या विंडोज, तब उसको हम सूट आउट अलग तरीके से करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक एक ट्रबल शूटिंग के साथ। तो फिलहाल अभी के लिए इतना ही, अब नेक्स्ट मिलते हैं आपसे हम नेक्स्ट वीडियो में।